प्याज को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल प्याज उत्पादक किसान और व्यापारियों ने केंद्र सरकार से 20 प्रतिशत निर्यात शुल्क वापस लेने की मांग की है। साथ ही प्याज निर्यात नीति भी लागू करने की अपील की है, ताकि इसके एक्सपोर्ट में तेजी लाई जा सके। वहीं बागवानी उत्पाद निर्यात संघ का कहना है कि प्याज निर्यात पर लगाए गए प्रतिबंधों की वजह से इसका एक्सपोर्ट बहुत अधिक प्रभावित हुआ है। इससे कीमतों में उतार चढ़ाव हो रहा है और किसानों को उनकी उपज का उचित रेट नहीं मिल पा रहा है। दरअसल, बीते दिनों केंद्र सरकार ने प्याज पर निर्यात शुल्क को 40 प्रतिशत से घटाकर 20 प्रतिशत कर दिया। हालाँकि, इसके बावजूद भी निर्यातकों का कहना है, शुल्क की वजह से अभी भी अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भारतीय प्याज की डिमांड कम है, क्योंकि इसकी कीमत अधिक है। ऐसे में व्यापारियों के लिए प्याज का निर्यात करना घाटे का सौदा बनता जा रहा है। हालाँकि, प्याज निर्यातकों की हाल ही में हुई एक बैठक के बाद उद्योग के प्रतिनिधियों ने बताया कि भारत का प्याज उत्पादन घरेलू और निर्यात दोनों मांगों को पूरा करने के लिए पर्याप्त है। इसके बावजूद सरकारी प्रतिबंधों ने किसानों और व्यापारियों को काफी वित्तीय नुकसान पहुंचाया है। इसका असर महाराष्ट्र के किसानों को उठाना पड़ रहा है, जहां प्याज की खेती ही अन्नदाताओं के लिए आय का मुख्य स्रोत है। मिली जानकारी के मुताबिक निर्यातकों का कहना है कि कुछ दिन पहले लागू की गई 20 प्रतिशत शुल्क कटौती का कोई नतीजा नहीं निकला है, क्योंकि इस दर पर हम अभी भी अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में प्रतिस्पर्धा में नहीं हैं। हम केवल बांग्लादेश के बंदरगाह से निर्यात कर सकते हैं, क्योंकि उनकी राजनीतिक स्थिति के कारण उनके बाजार खाली हैं। वे पाकिस्तान से आयात करते हैं। हालाँकि, उद्योग के खिलाड़ियों के अनुसार भले ही निर्यात शुल्क हटा दिया जाए, लेकिन महाराष्ट्र और कर्नाटक में नई फसल आने तक निर्यात फिर से शुरू करना संभव नहीं होगा। केवल आवक में वृद्धि से कीमतों में कमी आएगी और निर्यात प्रतिस्पर्धा बना रहेगा। कृषि मंत्री के अनुमान के अनुसार इस साल बुवाई पिछले साल की तुलना में दोगुनी है, लेकिन पिछले साल वैश्विक फसल की पैदावार कम थी, इसलिए इस साल हर जगह भरपूर आपूर्ति है। दो से तीन साल तक लगातार प्रतिबंधों का सामना करने के बाद निर्यात बाजार में भारत की अग्रणी स्थिति को फिर से हासिल करना इस बार लगभग असंभव होगा। वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय खरीदार भारतीय निर्यातकों को जवाब भी नहीं दे रहे हैं, क्योंकि उनका मानना है कि हम विश्वसनीय सप्लाई करता नहीं हैं। सरकार को निर्यात को बढ़ावा देने के लिए प्रोत्साहन देने जैसे साहसिक कदम उठाने की जरूरत है। Bureau report, Market Times TV.